Paneer 65 नाम तो आपने सुना ही होगा। ये एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही टेस्टी स्टार्टर है, जो बहुत ही फटाफट से बन जाता है और बहुत ही इजीली बन जाता है। तो चलिए आज बनाते हैं paneer 65। Paneer 65 बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए paneer, क्योंकि paneer के बिना तो ये बनेगा नहीं। तो सबसे पहले ले लेंगे paneer. तो यहाँ पे मेरे पास 500 ग्राम जितना paneer है, लेकिन हम पूरा यूज़ नहीं करेंगे, इसमें से हम आधा यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी तो मैंने इसे बीच में से काट लिया है। तो यहाँ पे हम तकरीबन 250 ग्राम जितना paneer लेंगे। paneer को हमें स्क्वायर क्यूब में कट करना है। तो देखिए, सबसे पहले paneer मैंने ले लिया है, उसे बीच में से इस तरह कट कर लिया है, मतलब कि उसे हाफ कर लिया है। तो इस तरह हमें 250 ग्राम paneer मिल गया है। अब इसे कट करेंगे तो ये देखिए, इस तरह इसमें कट लगाना है। इसमें हमें इक्वली कट लगाना होगा ताकि जो paneer के पीसेस है वो भी इक्वली निकल के आए और देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। तो ये देखिए, मैंने इसमें इक्वली कट लगा लिए हैं और फिर उसे पलट लिया है और फिर से बीच में से एक कट लगा लिया है और फिर से उसे पलट लेना है। अब फिर से हम उसमें इक्वली कट लगा लेंगे। तो इस तरह करने से हमें paneer के क्यूब मिल जाएंगे, स्क्वायर क्यूब एकदम इक्वली साइज में मिल जाएंगे। तो ये देखिए, आपको मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए, परफेक्टली स्क्वायर पीस हमें मिल गए हैं। चलिए अब ले लेते हैं एक बड़ा सा बाउल। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें paneer को मैरिनेट करना है। तो paneer को मैरिनेट करने के लिए बाउल में सारे paneer के पीसेस डाल देंगे। उसके ऊपर से डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा टीस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर और एक टीस्पून भर के हम गरम मसाला डाल देंगे। अब इसके अंदर डाल देंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती। धनिया पत्ती को हमें एकदम बारीक चॉप करके लेना है। अब धनिया पत्ती को भी हम डाल देंगे paneer के अंदर। अब सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो मसाले हैं वो paneer के ऊपर अच्छे से लग जाए। paneer अच्छे से कोट हो जाना चाहिए सारे मसालों से। तो चलिए सब कुछ मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे दही। यहाँ पे दही मैंने तकरीबन आधा कप जितना लिया है। यहाँ पे हमें ज़्यादा खट्टा दही नहीं लेना है, मीडियम खट्टा लेंगे। और अब इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर एंड दो चम्मच भर के राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा। और यहाँ पे मैंने आधा नींबू इसके अंदर निचोड़ दिया है, मतलब कि दो चम्मच जितना नींबू का रस इसके अंदर डाल दिया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। हमें यहाँ पे बहुत ही कम पानी की ज़रूरत पड़ेगी, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। एकदम से पानी नहीं डालेंगे वरना ये जो हमारा मिक्सचर है वो ख़राब हो जाएगा, ज़्यादा लूज़ हो जाएगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ पे तकरीबन मुझे वन फोर्थ कप जितना पानी लगा है और इस तरह मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी एक एक दो दो चम्मच डाल के इसे मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इस तरह का मिक्सचर होना चाहिए, मतलब कि paneer के ऊपर अच्छे से कोट हो जाना चाहिए, ज़्यादा लूज़ नहीं होना चाहिए। ज़्यादा लूज़ होगा तो paneer के पीसेस जो हैं अच्छे से कोट नहीं होंगे। चलिए अब इसे रख देते हैं साइड में दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए।
अब एक कढ़ाई ले ली है मैंने, उसके अंदर डाल दिया है तेल, क्योंकि हमें इसे फ्राई करना है। यहाँ पे तेल को मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पे गरम करने के लिए रख दिया है। और अब मैं थोड़ी सी धनिया पत्ती काट लूँगी, क्योंकि लास्ट में जो ऊपर से हम गार्निशिंग करेंगे उसमें हमें धनिया पत्ती चाहिए। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी गार्लिक भी ले ली है, यानी कि लहसुन ले लिया है, उसे मैंने छील लिया है। तकरीबन चार से पाँच मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली है। इसके अंदर लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो जिसको लहसुन पसंद है उसे तो ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको लहसुन का टेस्ट ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हो, और अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच कली लहसुन की ले ली है और एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लिया है और थोड़ा सा नमक डाल के मैंने इसे कूट लिया है। यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छा सा गर्म हो गया है। अब जो paneer है उसे हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने से पहले इसे बराबर से फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे। एक एक paneer का पीस लेंगे और इस तरह तेल में डालते जाएँगे। paneer के पीसेस को ज़्यादा पास में नहीं रखेंगे, थोड़ा सा दूर रखेंगे, वरना ये एक दूसरे से चिपक भी सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा स्पेस रख के हम उसे कढ़ाई में डालते जाएँगे। paneer थोड़े से फ्राई हो जाए, मतलब कि एक दो मिनट के लिए उसे हमें नहीं छूना है। एक दो मिनट में paneer के पीसेस हैं वो थोड़े से हार्ड हो जाएँगे, मतलब कि जो ऊपर हमने कोटिंग किया है वो फ्राई हो जाएगा। तो जारा हमने इसके अंदर डाला है उसके ऊपर ये सारा मिक्सचर चिपकेगा नहीं। तो एक दो मिनट के बाद ही इसे इस तरह जारे से हिलाएँगे और इस तरह हमें उसे फ्राई कर लेना है। तो तीन से चार मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाएँगे, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई कर लेना है। तो चलिए एक बैच मैंने रेडी कर ली है और अब दूसरी बैच भी मैंने डाल दी है और ये भी रेडी हो गई है। तो ये देखिए कितने क्रंची और कितने क्रिस्पी हमारे जो paneer के पीसेस हैं वो रेडी हो गए हैं। तो चलिए अब इसे और टेस्टी बनाते हैं। तो एक पैन ले लिया है मैंने, उसमें डाल दिया है दो चम्मच भर के बटर। आप यहाँ पे तेल का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन पहले हमने इसे तेल में फ्राई किया है तो मैंने यहाँ पे बटर लिया है, क्योंकि बटर का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो बटर अच्छे से मेल्ट हो जाए, फिर उसके अंदर डाल देंगे दो चम्मच भर के तिल। तिल थोड़े बहुत फूट जाए, फिर उसके अंदर डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। सारा पेस्ट यहाँ पे हम डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए सौटे कर लेंगे। अब लास्ट में डालेंगे कसूरी मेथी। तो यहाँ पे मैंने एक से दो चम्मच जितनी कसूरी मेथी ली है। कसूरी मेथी से इसके अंदर बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो कसूरी मेथी ज़रूर डालें। अब इन सबको हम बराबर से मिक्स कर लेंगे। तिल और अदरक लहसुन का जो पेस्ट है, कसूरी मेथी है, वो सारे paneer के ऊपर लग जानी चाहिए। लास्ट में डाल देंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती और ये देखिए हमारा paneer 65 एकदम रेडी है। इसे ग्रीन चटनी और केचप के साथ आप सर्व कर सकते हो। देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है, खाने में बहुत ही टेस्टी और फटाफट से ये स्टार्टर बन जाता है। तो घर पे एक बार ये ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए आपको मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी। क्रिस्पी और सॉफ्ट दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। तो अगर अचानक से आपके घर कोई गेस्ट आ जाए तो आप ये स्टार्टर इजीली और फटाफट से बना सकते हो। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।